हेलो एवरीवन, आज लॉ के सेगमेंट में हम लोगों ने पिछले वाले लेक्चर में देखा था कि संज्ञेय अपराध किसे कहते हैं, असंज्ञेय अपराध किसे कहते हैं। आज हम लोग देखेंगे कि अन्वेषण, जांच और विचारण। अन्वेषण कौन करता है, जांच कौन करता करता है और विचारण कौन करता है, ये तीनों हम लोग देखेंगे। अन्वेषण, अन्वेषण, जांच, जांच, विचारण, ये तीनों हम लोग देखेंगे। ठीक, अन्वेषण, जांच, विचारण, ये हम लोग देखेंगे। और इसे आम चा-, आम बोलचाल की भाषा में लोग जांच और विचारण को एक ही, एक ही मतलब, एक, एक दूसरे का पर्याय मानते हैं। आम बोलचाल की भाषा में लोग जो है एक दूसरे का इसको पर्याय मानते हैं, समझा जाता है। लेकिन दंड प्रक्रिया संहिता इस दोनों को दो पृथक कार्यवाहियों के रूप में मानती है। अन्वेषण, जांच और विचारण, ये जांच और इसको अन्वेषण को, ठीक है, ये हो गया। तो हम लोग अन्वेषण के बारे में देखते हैं पहले कि अन्वेषण किसे कहते हैं, अन्वेषण कौन कह-, करता है। अन्वेषण का जो कार्य है वो पुलिस या किसी प्राधिकृत व्यक्ति द्वारा किया जाता है। प्राधिकृत मतलब जिसको अधिकार दिया जाता है वो करता है, ठीक है। ये मजिस्ट्रेट द्वारा नहीं किया जाता अन्वेषण। अन्वेषण पुलिस या किसी प्राधिकृत व्यक्ति द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है अन्वेषण? पुलिस या किसी, पुलिस या किसी प्राधिकृत व्यक्ति द्वारा, प्राधि-, प्राधिकृत व्यक्ति द्वारा किया जाता है, ठीक है। मजिस्ट्रेट द्वारा यह नहीं किया जाता है, लिख भी दे रहा हूँ मैं, मजिस्ट्रेट द्वारा, मजिस्ट्रेट द्वारा नहीं किया जाता, ठीक। पुलिस या किसी प्राधिकृत व्यक्ति द्वारा यह म-, आ, ब-, अन्वेषण किया जाता है, मजिस्ट्रेट द्वारा नहीं किया जाता है। जांच जो है ये किसी न्यायालय और मजिस्ट्रेट के द्वारा किया जाता है। जांच का कार्य कौन करता है? कोई न्यायालय या मजिस्ट्रेट करता है। जांच किसी न्यायालय, न्यायालय या मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है, मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है। ठीक है, ये हो गया जांच। जांच किसके द्वारा किया जाता है? किसी न्यायालय द्वारा किया जाता है या किसी मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है, ये पुलिस द्वारा नहीं किया जाता। ठीक, अब हम हम लोग देखेंगे विचारण। विचारण का कार्य भी मजिस्ट्रेट या न्यायालय द्वारा संपादित किया जाता है या किया जाता है। विचारण का कार्य भी किसी न्यायालय या मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है। विचारण का क्या? न्यायालय न्यायालय या मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है, मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है। ठीक है, देखिए जांच और विचारण का जो कार्य है वो किसी न्यायालय या मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है, दोनों का। और जो अन्वेषण है, जो जिसको बोलते हैं investigation, पुलिस जब कभी आ, कोई अपराध घटित होता है, कोई घटना घटित होती है तो उसमें अन्वेषण करती है, न कि जांच या विचारण करती है। विचारण का कार्य न्यायालय और मजिस्ट्रेट का होता है, जांच का कार्य न्यायालय या मजिस्ट्रेट का होता है। और जो अन्वेषण करती है ये मामले की छानबीन करती है, जहाँ कोई अपराध घटित हुआ है उस स्थान पर जाती है, वहाँ के लोगों को जो अपराध घटित हुआ है उसके बारे में लोगों से पूछती है, स्थान की जानकारी लेती है कि कहाँ मार हुई, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, ये सब वो देखते हैं। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे कि अन्वेषण का उद्देश्य क्या है। अन्वेषण का उद्देश्य उसकी प्रकृति, जांच और विचार के प्रयोजन के लिए साक्ष्य संग्रह करना होता है। ये जो अन्वेषण करने वाले पुलिस अधिकारी है, जो व्यक्ति है, ये इनका उद्देश्य होता है कि ये विचारण का प्रयोजन के लिए साक्ष्य संग्रह करे। साक्ष्य संग्रह मतलब ये लोग साक्ष्य जिसे बोलते हैं कि सरल भाषा में अगर देखा जाए तो हम लोग बोलते हैं ना कि आ, कोई मतलब आपके पास प्रूफ है तो उसको बोलते हैं कि साक्ष्य। साक्ष्य ये इकट्ठा करते हैं पुलिस। ठीक है, जांच का उद्देश्य क्या है? जांच का उद्देश्य उसकी प्रकृति संहिता के अधीन ऐसे किसी भी प्रश्न का निर्धारण करना है। जांच का उद्देश्य और उसकी प्रकृति इस संहिता के अधीन ऐसे किसी भी प्रश्न का निर्धारण करना है जो किसी अभिकथित अपराध के संबंध में दोषी अथवा निर्दोष के निर्धारण से भिन्न है। दोषी या निर्दोष के निर्धारण से भिन्न है, वो इसका उद्देश्य ये है। ठीक, ये हो गया जांच, ठीक है। जांच का उद्देश्य है उसकी प्रकृति संहिता के अधीन ऐसे किसी भी प्रश्न का निर्धारण करना होता है जो अभिकथित अपराध के संबंध में दोषी या निर्दोषपन के निर्धारण से भिन्न है, ठीक, ये हो गया। अब हम लोग विचारण देखेंगे। विचारण, विचारण का उद्देश्य भी उसकी प्रकृति किसी अपराध के अभियुक्त व्यक्ति के दोषी अथवा निर्दोषीपन का न्याय निर्णय करना है। इसका उसमें विचारण किया जाता है। जब कोर्ट बोलते हैं ना कि विचाराधीन है मामला, तो उसमें यही देखती है कि विचारण का उद्देश्य होता है कि उसकी प्रकृति किसी अपराध के अभियुक्त व्यक्ति के दोषीपन या निर्दोषपन का न्याय निर्णय करना है कोर्ट का, ठीक है, ये होता है। और अन्वेषण की व्यवस्था में, अन्वेषण की व्यवस्था में परीक्षित अथवा परिप्रश्न किए जाने वाले व्यक्ति के शपथ पत्र नहीं दिलाया जा सकता। इसमें अन्वेषण में किसी व्यक्ति के द्वारा शपथ पत्र, शपथ नहीं दिलाया जा सकता अन्वेषण में, ठीक। परिरक्षित व्यक्तियों को जांच की आवश्यकता में, जांच की अवस्था में शपथ दिलाया जा सकता है। जांच में शपथ दिलाया जाता है, जांच में शपथ दिलाया जाता है, शपथ दिलाया जा सकता है व्यक्ति को। किसको? व्यक्ति को, व्यक्ति, व्यक्ति को शपथ दिलाया जा सकता है। इसमें शपथ नहीं दिलाया जा सकता व्यक्ति से, शपथ कसम जिसको बोलते हैं, शपथ दिलाया नहीं जा सकता, ठीक है। इसमें व्यक्ति से शपथ नहीं दिलाया जा सकता। और ये अपना देखेंगे हम लोग विचारण में, विचारण की व्यवस्था में भी परीक्षित व्यक्तियों को शपथ दिलाया जा सकता है। इसमें शपथ नहीं दिलाया जा सकता अन्वेषण में, जांच और विचारण में शपथ दिलाया जा सकता है, शपथ दिलाया जा सकता है। इन दोनों में शपथ दिलाया जा सकता है जांच और विचारण में, ठीक है। आज का लेक्चर हम लोग यही समाप्त करेंगे। अगले वाले लेक्चर में हम लोग फिर नए टॉपिक को लेकर फिर से उपस्थित होंगे, फिर से मिलेंगे। और बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने इस लेक्चर को बहुत ध्यानपूर्वक और समझते हुए सीखे, सीखते हुए आप लोगों ने ये क्लास अटेंड किया। Thank you, धन्यवाद।